अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं Haider TV. दोस्तों, हमारी इस दुनिया में बहुत सारी मिस्टीरियस चीज़ें मौजूद हैं। वैसे तो इंसान ने अपनी अकल से हर शय का ही पता लगा लिया है, लेकिन अभी भी दुनिया में कई ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी समझ से बाहर हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको कैमरे पर रिकॉर्ड होने वाली ऐसी मिस्टीरियस और scary videos दिखाऊंगा जिन्हें देखकर किसी के भी होश उड़ जाएंगे। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों, अगर हॉस्पिटल्स की बात की जाए तो दुनिया की सबसे ज़्यादा डेथ्स हॉस्पिटल्स के अंदर ही होती हैं, इसलिए हॉस्पिटल्स को दुनिया की सबसे हॉन्टेड प्लेसेस में से एक माना जाता है। ये जो स्केरी वीडियो आप देख रहे हैं इसे जापान के एक हॉस्पिटल में रिकॉर्ड किया गया था। इस वीडियो में एक पेशेंट अपने बेड पर लेटा हुआ था कि अचानक इसने देखा कि सामने मौजूद एक और पेशेंट के बेड के करीब ब्लैक कलर का एक औरतनुमा फिगर मौजूद था। ये फिगर ऊपर से लेकर नीचे तक कंप्लीटली ब्लैक था। इवन इसके हाथ पांव और चेहरा कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। इसने मोबाइल से इस अजीबोगरीब चीज की वीडियो बनाना स्टार्ट कर दी, लेकिन इससे भी मिस्टीरियस बात यह है कि ये स्केरी फिगर वीडियो बनाने वाले के अलावा और किसी को भी नजर नहीं आया। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि आसपास मौजूद तमाम लोग अपने अपने कामों में बिजी थे और इस तरह रिएक्ट कर रहे थे जैसे यहाँ कोई चीज है ही नहीं। बहुत से लोगों का मानना है कि शायद ये एंजल ऑफ डेथ हो सकता है जो किसी और को नजर नहीं आ रहा था, क्योंकि इस वीडियो को रिकॉर्ड करने के कुछ टाइम बाद उस शख्स की डेथ हो गई थी जिसके पास ये पैरानॉर्मल फिगर खड़ा हुआ था। बहरहाल ये वीडियो रियली बहुत मिस्टीरियस थी। तो ये जो वीडियो क्लिप आप देख रहे हैं इसे मई 2022 में एक शख्स ने कब्रिस्तान के अंदर रिकॉर्ड किया था। असल में ये बंदा कब्रिस्तान के पास से गुजर रहा था कि इसने देखा कि कब्रिस्तान के अंदर एक गाड़ी खड़ी हुई थी। ये काफी हैरान हुआ कि भला कब्रों के पास कोई गाड़ी क्यों खड़ी करेगा। खैर, जब ये थोड़ा आगे गया तो इसे गाड़ी के पास से किसी औरत के रोने की आवाज आना स्टार्ट हो गई। पहले तो इसे लगा कि शायद इस औरत का एक्सीडेंट हो गया है जिसकी वजह से ये रो रही है। ये उसके पास जाते जाते इसे हौसला दे रहा था ताकि वो रोना बंद कर दे, लेकिन जैसे ही ये गाड़ी के पास गया तो इसने देखा कि वहां कोई भी औरत मौजूद नहीं थी। ये एकदम शॉक हो गया। जिस औरत के रोने की आवाजें आ रही थी वो ना तो गाड़ी के अंदर थी और ना ही कब्रिस्तान में दूर दूर तक किसी औरत का नामो निशान था। ये गाड़ी फ्रंट से बिल्कुल डैमेज हो चुकी थी और इसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे इसका बुरी तरह एक्सीडेंट हुआ है। लेकिन इससे भी शॉकिंग बात यह थी कि ये कब्रिस्तान बिल्कुल फ्लैट था। यहाँ दूर दूर तक कोई दीवार या कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट नहीं था जिससे टकराकर इस गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ हो। जस्ट इमेजिन कि ये सीन देखने के बाद इस बंदे का क्या हाल हुआ होगा। ये सीन वाकई में किसी नाइटमेयर से कम नहीं था।
You okay?
What the what's going on here? There ain't nobody there. Miss? Hello?
दोस्तों, जब भी कोई फैमिली किसी नए घर में शिफ्ट होती है तो सारे वहां रहने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं। लेकिन क्या हो अगर आप किसी ऐसे घर में शिफ्ट हो जाएं जो कि हॉन्टेड हो। वेल, ये जो शख्स आप देख रहे हैं इसके साथ कुछ ऐसा ही मामला पेश आया था। ये शख्स बेल्जियम में रहता था और इसने एक नया घर खरीदा था, लेकिन जैसे ही इसने वहां पर रहना स्टार्ट किया तो इसे फील हुआ कि वो इस घर में अकेला नहीं है बल्कि इसके साथ कोई और भी रहता है। असल में इस घर के अंदर कोई साया मौजूद था। एक रात जब वो सोने के लिए कमरे में गया तो इसके साथ वाले कमरे से खिड़कियां खोलने और बंद करने की आवाजें आना स्टार्ट हो गई। ये फौरन इस कमरे में चला गया और अभी ये वहां खड़ा ही था कि दीवार के पास मौजूद डीवीडी शेल्फ से एक डीवीडी खुद ब खुद बाहर निकल आई और जमीन पर गिर गई। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने शेल्फ से डीवीडी निकाल कर जमीन पर फेंक दी हो। खैर, इस शख्स ने उस भूत से बात करने की कोशिश की ताकि पता चल सके कि वो क्या चाहता है, लेकिन जैसे ही इसने भूत को सामने आने के लिए कहा तो कमरे में मौजूद खिड़की खुद ब खुद टूट कर नीचे गिर गई। ये शख्स शदीद घबरा गया और बाहर निकल आया, लेकिन बाहर आकर इसने देखा कि कमरे का दरवाजा खुद ब खुद ओपन हुआ और अंदर की लाइट ऑन हो गई। जैसे ही अंदर जाने लगा तो किसी चीज ने दरवाजा जोर से बंद कर दिया। ये इतना सख्त डर गया कि फौरन अपने घर से भाग गया। बहरहाल जो भी हो, इस वीडियो को देखने के बाद तो किसी के भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे।
Oh shit. Oh shit. What the fuck? Oh. Okay. Guys, I'm done.
दोस्तों, आप सब ने बचपन में कभी न कभी ये बात सुनी होगी कि कुत्ते और बिल्लियों को रूहें और बदरूहें नजर आती हैं। वैसे तो ये बात एक मिथ लगती है, लेकिन ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसे देखने के बाद ऐसा लगता है जैसे ये मिथ नहीं बल्कि हकीकत है। इस वीडियो को एक शख्स ने रात के वक्त अपने घर जाते हुए रिकॉर्ड किया था। जिस गली से ये गुजर रहा था वहां इसने देखा कि गली के सारे कुत्ते एक ही जगह पर खड़े होकर किसी चीज पर भौंक रहे थे। हालांकि सामने कुछ भी नजर नहीं आ रहा था, फिर भी ये कुत्ते ऊंची ऊंची आवाज में एक ही तरफ मुंह करके भौंक रहे थे। इस शख्स ने फौरन अपना मोबाइल निकाला और वीडियो रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर दी। इन कुत्तों को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे इन्होंने कोई ऐसी चीज देख ली है जिससे ये डरा कर वहां से भगाना चाहते हैं। अभी ये शख्स वीडियो रिकॉर्ड ही कर रहा था कि इसे जमीन पर किसी चीज का साया नजर आया। वेल, ये साया किस चीज का था इस बात का तो पता नहीं, लेकिन ये कुत्ते इसी साये की तरफ देखकर भौंक रहे थे। इस खौफनाक नजारे को देखने के बाद ये शख्स इतना सख्त डर गया कि फौरन वहां से भाग गया। एनीवे, जो भी हो, ये बंदा तो दोबारा कभी यहां जाने की हिम्मत नहीं कर पाएगा।
तो ये जो स्केरी वीडियो आप देख रहे हैं, ये मलेशिया में मौजूद एक हॉस्पिटल के अंदर रिकॉर्ड की गई थी। जिस सीसीटीवी कैमरे पर ये वीडियो रिकॉर्ड हुई थी, वो इस हॉस्पिटल के मुर्दा खाने में लगा हुआ था। हॉस्पिटल के स्टाफ मेंबर्स अक्सर मैनेजमेंट को बताते थे कि वहां पर पैरानॉर्मल एक्टिविटीज होती हैं। पहले तो सबने इस बात को बिल्कुल लाइट लिया, लेकिन जब एक दिन इन्होंने मुर्दा खाने की सीसीटीवी फुटेज चेक की तो इन सब के होश उड़ गए। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि आधी रात को हॉस्पिटल के इस एरिया में एक व्हील चेयर खुद ब खुद मूव करना स्टार्ट कर देती है। इस चेयर को देखकर तो ऐसा लग रहा था जैसे कोई भूत इसे हॉस्पिटल में घुमाकर खेल रहा हो, क्योंकि ये इधर से उधर और उधर से इधर आती हुई नजर आ रही थी। इसके अलावा इसी एरिया के एक दूसरे कैमरे में कोई इनविजिबल चीज लिफ्ट का दरवाजा खोलती हुई नजर आती है। इस वीडियो में लिफ्ट का दरवाजा खुद ब खुद खुल जाता है और कोई चीज इसके अंदर जाती है और लिफ्ट को दोबारा बंद कर देती है। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि वहां पर जो भी साया मौजूद है वो अक्सर लोगों को डराने के लिए चीजें भी इधर उधर फेंकता रहता है। ये हॉस्पिटल रियली बहुत स्केरी है। दोस्तों, अपना घर दुनिया की सबसे सेफेस्ट प्लेसेस में से एक होता है। इंसान चाहे कहीं भी चला जाए, लेकिन इसे सुकून अपने घर में ही आकर मिलता है। लेकिन क्या हो अगर आपके घर में आपके साथ कोई और भी रहता हो जिसके बारे में आपको पता ही ना हो। वेल, ये बात तो सुनने में ही बहुत ही स्केरी लगती है, लेकिन मिक पीक दुनिया के एक ऐसे शख्स हैं जिनके घर में एक रियल का भूत रहता है। आमतौर पर लोग भूतों वगैरह से डर जाते हैं, लेकिन मिक पीक इस भूत के आदी हो चुके हैं। इनके घर में डेली बेसिस पर पैरानॉर्मल एक्टिविटीज होती हैं, लेकिन वो इन चीजों के इतने यूज्ड टू हो चुके हैं कि इन्हें से कोई फर्क ही नहीं पड़ता। ये मुख्तलिफ वीडियोस बनाकर अपने घर में होने वाली पैरानॉर्मल एक्टिविटीज को दिखाते हैं। इनके घर में जो भी भूत या फिर साया मौजूद है वो हर वक्त इन्हें परेशान करता रहता है और ये उसे वहां से भगाने की कोशिश करते हैं। कभी ये भूत इनके दरवाजों को जोर जोर से खटखटाता है तो कभी इनके कमरे में आकर इनकी चेयर पर बैठ जाता है और हिलना स्टार्ट कर देता है। और तो और जब मैकपीक घर का दरवाजा बंद करने की कोशिश करते हैं तो ये इन्हें तंग करने के लिए बार बार दरवाजा खोल देता है। जितनी बार ये दरवाजा बंद करते हैं वो भूत इतनी बार दोबारा वापस खोल देता है। वेल, सुनने में तो ये बात काफी फनी लगती है, लेकिन जस्ट इमेजिन कि अगर किसी आम शख्स के घर में इस तरह का भूत आ जाए तो इसका क्या हाल होगा।
Whatever you are, you gotta go. And that's, yeah, I don't like that.
Stop. Hey, buddy. We, I don't, I got too much going on. You gotta cut it out. Oh. Wherever you're gonna go, you gotta go. Calm down. Stop. You gotta go.